सब्सक्राइब कीजिए सबसे तेज न्यूस चानल को और घंटी बटन को दबाईए लेटर्स समाचार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बॉलिवोड सूपर स्टार रनबीर सिंग और दिपिका पादुकोन हमेशा से अपने रिलेशन्शिप के कारण सुर्खियों में रहे और उनके प्रशन्सकों को उनकी शादी का इंतजार रहा लेकिन अब उनके प्रशन्सकों का ये इंतजार खत्म होने वाला है जी हाँ दोनों की शादी की खबरे आ रही है हाला कि दोनों ने इस बारे में किसी भी जानकारी का खुलासा नहीं किया है उन्होंने ना तो इस खबर की पुष्टी की है और ना ही इंकार किया है हाल ही मैं इंडिया टुडे को दिये एक साक्षत कार में रनवीर सिंग ने कहा था मैं नहीं जानता कि ये खबर कहां से आ रही है लेकिन मैं अपनी नीजी जिन्दगी और काम के बीच संतुलन बनाने की कोशिश करता हूँ उन्होंने अपनी शादी के बारे में बात करते हुए कहा हाला कि ये चीजे मेरे दिमाग में हैं लेकिन अभी हमने कोई भी निर्णय नहीं लिया है पिछले सब्ता आई एक रिपोर्ट के मताबिक दिपिका अपनी मा के साथ शादी की खरिदारी करने गई थी और डी डे के लिए उन्होंने गहने भी चुले अब मुंबई मिरर में एक ताजा रिपोर्ट में कहा गया है कि शादी वास्तों में होने वाली है और इसकी तारीख और वेन्यू भी दोनों परिवारों द्वारा निर्धारित किया जा चुका है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि दिपिका और रनबीर के माता पिता ने सितंबर 2018 और दिसंबर 2018 के बीच चार तारीखों का चैन किया है हलाकि इन चार चैने तारीखों पर अभी दोनों सूपर स्टार्स की मुहर नहीं लगी है मिरर में दी गई रिपोर्ट में कहा गया है कि दिपिका अपनी मा और बहन अनीशा के साथ दुलहंट ट्रॉजर्स की शॉपिंग करते हुए देखी गई एक स्रोट ने बताया कि दिपिका और रनबीर डेस्टिनेशन वेडिंग चाहते हैं लेकिन क्योंकि रनबीर का ज़ादतर परिवार और उनके रिष्टेदार मुंबई में हैं इसलिए दोनों परिवारों ने मुंबई के फाइव स्टार होटल से शाधी करने का फैसला लिय जिसके बाद एक Grand Reception भी होगा और इस शाधी में दोनों के खास दोस्त और कुछ रिष्टेदारों को ही सामिल किया जाएगा और ये शाधी सामान ने हिंदू रीती रिवाजों से होगी बताते चलें कि इन दिनों दिपिका बैक इंजरी के कारण कुछ महीनों की छुट्ट अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाएं